आज हम बनाने जा रहे हैं सुबह का बहुत ही हेल्दी और मज़ेदार नाश्टा जो पहले गाउं में अक्सर लोग बनाकर खाया करते थे उससे उनकी सिहत भी अच्छी रहती थी और स्लीम और ट्रिम भी रहते थे तो यह मल्टी ग्रेन आटा है जिसके अंदर जुआर है बा नाम नहीं लेना चाहते हैं आप उन ब्रांड का भी आटा ले सकते हैं नहीं है तो आप एक एक किलो जो जो हमने चीज बताइए उसको आप चक्की पर पिस्वा लें पिस्वाने के बाद में ऐसा आपका मल्टी ग्रेन आटा तैयार हो जाएगा यह वेट लॉस करने के तो आप मेरा 200 ग्राम आटा है इसके अंदर सॉफ्ट करने के लिए दो से दीर टीस्पून दूड डाल देंगे और इसको अगर आपको लगता है तो थोड़ा से दूद आप इसके अंदर और एड़ कर सकते हैं मतलब आप थोड़ा से और दूद आड़ कर देंगे तो रोटियां बड़ी सॉफ्ट बनेंगी नमक हम इसलिए नहीं डालना है क्योंकि ये बीपी और शुगर के लिए ठीक नहीं वेट लॉस के लिए ठीक नहीं ये नमक तो इसलिए हम नमक इसके अंदर नहीं डालेंगे यह देखे हमें इस तरह का soft सा dough बना लेना है जिस तरह का आप देख रहे हैं इस तरह का dough बना कर हम इसको जो है बाउल में रखके पांच से दस मिनट का इसको rest दे देंगे तो इसको हम किसी कटोरी से बंद करके बाउल को उटा देते हैं तब तक कि हम अपने चटनी का इंतिजाम करते हैं चटनी बनाने के लिए हमें ताजे आम चाहिए होएंगे अब आपको चटनी जित्ती बनानी हो आप बना के स्टोर भी कर सकते हैं हमने इसके लिए लिया है दो आम थोड़े से पुदीने की पत्ती थोड़े से सूखे मिर्च लाल वाले और टेस्ट के हिसाब से नमक और प्योड सरसों का तेल तो चटनी बनाने के लिए हम एक मिक्सर का इस्तिमाल कर रहे हैं आप चाहें सिलवटे पे पीस ले और चाहें तो मिक्सी में आप जो है इसको ग्रैंड कर लें अब इसके अंदर पहले पुदीना डाल देंगे सूखे लाल मिर्च डाल देंगे और अपने आम को छील कर दोनों आम को छोटे-चोटे कट करकर वो मिक्सर में डाल देंगे अपने टेस्ट के एक और नमक डालेंगे यह देखिए हमारी आम की चटनी जो है वो रेडी हो गई पीसके अब हम इसके अपने अपने टेस्ट के कोडिंगे नमक डालते हैं आप अपने हिसाब से देख लें कि आपको किसासे नमक चाहिए उसका है इसका अपतल के फिल जो है आप पिर वो डाले लdoing इसका मेहिन तेस्ट जो है वो वो इस तरह से आता है कि आप इसके अंदर आम की चटनी के अंदर सरसों का तेल जब पढ़ता है तब इसका मज़ा जो है वह अच्छा हो जाता है यह देखे अभी से जैसे ही तेल डाल के और प्यास डाल के नमग मिला के रखा इसके अंदर अच्छी से खु आप इसकी लोही बना लेए लोही बना कर 95- Всằन तकर बना Eliar जै दीह महातसित को सब देतीगanız है लोही और हम न चोटी नन शेयाना मीदि ओसरी मेस है के दो किसा में रॉटी खोरिछे फ मत आफिशा में इस थी लोही पना दो जाएगी तो आप इसे साथ से आपको कितनी मोटी खाना है, वैसे रोटी मोटी ही अच्छी रखती है चटनी के साथ में, आप इसके अंदर आटे की खुश्की लगाईए, और इसको जो है, आप बढ़िया सा बेल लीजे, बिस्मिल्लाहर्माले रहीम, इस तरह से आप इसको बेल लीज तो आप इसको आराम से इस तरह से इसे बेल लीजे, और बेलने से पहले आप क्या करिए, तवा चड़ा दीजे, लो फ्लेम करके तवे को रख दीजे, ताकि तवा आराम से हलका फुलका ठीकता रहे, जादा तेज नहोंने तो आप डालेंगे, चिपक जाएगी, रोटी काल है, उपर से रोटी सकत नहीं होगी, और इसका फिर बाद में आप देखेगा कलर किता अच्छा हैगा, एक साइड इस पे आप हलका से पानी, आप भी गोई है, हलका से पानी लगा दीजे, ये देखे मेरी एक साइड जो है, हो गई ही रोटी, हम दूसरी साइड इसे टर्न क आतों से, इस तरह से आप घुमा घुमा के इसको सेखिए, ताकि ये अंदर तक की अच्छे से हो जाए, इस तरह से आप बनाएंगे तो ये आपको बिल्कुल मिट्टी के चूले का टेस्ट देगी ये रोटी, आपको लगेगा ही नहीं कि ये गैस पे बनी हुई है, हलके हल रोटी के आतों से, आप इस तरह से टन कर करके, देखिए, इस तरह से करेंगे तो आपकी रोटी कच्छी नहीं रहेगी, जब तेज फ्लेम फे करियेगे, तो रोटी जल जाएगी और अंदर से ये होएगी, नहीं कच्छी-कच्छी सी रहेगी, ये देखिए हमारी एक और दोनों साइड देखे कि अच्छी से हो गई है लग रहा है कि मिट्टी के चूले की बनीवी रोटी है जो कि आपने गैस पर बनाया है और मोटी रोटी बनाईए इस तरह से आप मेडियम फ्लेम पर आप इसको बनाएंगे तो बहुत अच्छी इंशालला रोटी बनेगे इ हलका सपानिया लगा दीजिए उसके उपर तो इससे हो गई है कि आपकी रोटी का कलर बहुत अच्छा आएगा और अंदर तक यह पूरी अच्छे से हो जाएगी यह देखिए इसको हलके हलके आतों से कपड़े से लगा कि आप सेकें आपका हाथ भी नहीं जलेगा रोटी देखिए कितनी फूली फूली सी हो रही है यह देखिए यह देखिए रोटी कितनी फूली सी हो रही है और किता अच्छा सा कलर आया है इस साइड में थोड़ी सी इसको और अच्छी कर लेते हैं कि इसमें इस रोटी का मकसद यह मोटी रोटी का कि आपको बिल्कुल चूले का टेस्ट लगेगा लगेगा कि आप बिल्कुल चूले पे खाना खा रहे हैं अब चूले मिलना तो आसान बात है नहीं तो हर आदमी क्या है गैस पर ही बनाना चाहता है तो गैस पर बनाने के लिए आपको थोड़ा से सबर रखना होगा और बहुत इत्मिनान से इसको अगर आप बनाएंगे तो रोटी कच्ची भी नहीं होगी और खाने में भी बहुत ही मज़ेदार होगी और इस रोटी को खाने का सही तरीका चटनी के साथ में दही चटनी इसके साथ में खाई जाती है आपको खाना है आप गोश के साथ खाएं दाल के साथ खाएं लेकिन इत्यो भी शेखते हैं तीसरी रोटी हमने बहुत पतली सी बनाई है ऐब हुआ है चपाती टाइब की इसमेलिला रह मने यह देखि इसी तरह से हमने मेडियम लू फलेम पर अपनी पतली रोटी चपाती की तरह भी वेल ले और देखिए कितनी अच्छी सी हुई रोटी ये देखिए हमारी तीनों रोटी जो है मशालला तयार हो गई है चलिए अब इसको हम इसकी ड्रेसिंग करते हैं जरा अच्छी सी ताकि इसको खाने में और ही मज़ा आ जाए अब हम गैस आफ करते हैं बिसमिल्ला हरवाने रहें इसके उपर पे और देसी घी जो कि इसका टेस्ट और भी अच्छा कर देगा इस तरह से आप इस पे घी लगाईए तो कि भाई सुबह एक बार तो अच्छे से नाश्टा करी लीजे भले ही आप वेट लॉस कर रहें लेकिन थोड़ा से अच्छा नाश्टा करेंगे ताकि अच्छे से आपस में मुलाखात कर लें जो घी इसमें लगाए वही घी इस पे लग जाए इसको बिल्कुल दिहाती गाउं के स्टाइल से आपस में मिलाते हैं मिलाने के बाद देखिए दोनों पे अच्छा सा घी लग गया इसको इधर रखते हैं अपनी पतली वाली जो चपाती है उस पे भी बिस्मिल्ला हर्मानी रह्म कहिर के अच्छे से घी लगाते है खुब बेतर तो भी इसका साथी तो है नहीं तो इसको ऐसे ही आपस से मिला लेंगे मिलाने के बाद में ये रही हमारी आम की चटनी इसके साथ में हम इंजॉय करेंगे खाएंगे खुद भी खाएंगे दूसरों को खिलाएंगे बच्चों को खिलाएंगे और खास करके उनको जरूर खिलाएंगे जिनके बीपी और शुगर है इन्शालला आप इस तरह की रोटी बनाईए आम के साथ में खाईए खुद भी मज़े कीजिए दूसरों को भी मज़ा कराईए और अगर ये मेरा चैनल आपको अच्छा लगता है तो आप मेरे लिए दूआ कीजेगा और अच्छा लगता है तो इसको लाइक कर दीजेगा और अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब कर दीजेगा और अच्छा लगता है तो शेर कर दीजेगा मिलते हैं इन्शाला ताला किसी नेक्स वीडियो में तब तक आप अपना अपनों का सबका ख्याल रखिएगा तब तक अल्ला आफिज